चलिए नमस्कार साथियों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है state exams by Careerwill YouTube channel पर। तो जल्दी से आप लोग क्या करें, लाइव आ जाएं और एक बार कमेंट बॉक्स में बता दें कौन कौन लाइव आ चुका है। साथ में आप सभी सेशन को शेयर भी कर देंगे। फिर अपनी बातों को आगे लेकर के चलेंगे। जैसा कि आप लोगों को मालूम है, अभी पटवारी की एग्जाम को लेकर के थोड़ा सा माहौल अच्छा चल रहा है और पटवारी के बहुत सारे बच्चे हैं जो कहते रहते हैं कि सर कुछ प्रीवियस ईयर के विषय में बताइए। तो मैंने सोचा है कि ये पूरा वीक आपके लिए क्या करूंगा, मध्य प्रदेश पटवारी परीक्षा से संबंधित प्रीवियस ईयर पेपरों की हम पर चर्चा करेंगे और देखेंगे कि प्रीवियस ईयर में कैसे प्रश्न पूछे गए थे मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान से, और साथ में ये भी जानने का प्रयास करेंगे कि मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान के साथ साथ ग्रामीण अर्थव्यवस्था और पंचायती राज व्यवस्था का क्या संबंध है और यहाँ से कैसे प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। इन प्रश्नों को हम देखते हुए आगे बढ़ेंगे और देखते हुए ये भी चलेंगे कि यहाँ पर कौन सी बातें आपको सीखने लायक हैं और कौन सी नहीं, और किन क्षेत्रों में आपको पटवारी की परीक्षा को लेकर के क्या करना है, अपनी मेहनत करनी है और आगे बढ़ना है। बिल्कुल राहुल जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है, गुड मॉर्निंग। आ, अब हमारी क्लासेस यूट्यूब पर लगातार चलेंगी। मैंने सोचा है कि आपका पटवारी जब तक नहीं आ जाता तो प्रीवियस ईयर एग्जाम्स को लेकर के हम परिचर्चा करते रहें और तब तक क्या करेंगे, अपनी बातों को आगे लेकर के चलेंगे। तो चलते हैं साथियों, आज का हमारा पहला प्रश्न ये रहा आपकी स्क्रीन पर, आइए आकर के उत्तर दीजिएगा। पहला प्रश्न आपसे जानना चाह रहा और ये कह रहा आपसे एक बात पूछ रहा है और सिर्फ क्या कहना चाहता है आपसे, तो ये कहना चाहता आपसे कि मध्य प्रदेश में पहले राज्य वित्त आयोग ने किस वर्ष अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की। मध्य प्रदेश में पहले राज्य वित्त आयोग ने किस वर्ष अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की। ठीक है, मध्य प्रदेश आपका क्या है, तो इसने कहा है आपका राज्य वित्त आयोग के विषय में बात करता है। जब हम बच्चों मध्य प्रदेश राज्य वित्त आयोग की बात करते हैं तो इसके विषय में हमको क्या मालूम होना चाहिए कि इसका उपबंध भाई आपका कॉन्स्टिट्यूशन में कहां पर है, संविधान में आपका इसका उपबंध कहां पर किया गया है। संविधान में अगर आपसे पूछ लिया जाए कि इसका उपबंध कहां पर है, आप क्या बताएंगे, आप बताएंगे आर्टिकल आपका 243 और इसका सब क्लॉज कौन सा है आपका आई। इसमें किसकी बातें की गई है आपका, तो राज्यों के लिए वित्त आयोग की परिचर्चा की गई है। ठीक है, कहां पर आपकी, तो राज्यों के लिए वित्त आयोग की आपकी परिचर्चा इसी में की गई है और कहा गया है कि गवर्नर क्या करेगा, हर राज्य के लिए या गवर्नर जो है राज्य के लिए एक वित्त आयोग की क्या करेगा, अनुशंसा करेगा या एक वित्त राज्य वित्त आयोग का आपका गठन करेगा। अब एक बात बताइए आप लोग, ऐसा करने वाला मध्य प्रदेश आपका क्या बना था? पहला राज्य बना था। कब की बात थी आपकी? तो मध्य प्रदेश में आप देखेंगे चौदह जून, ठीक है, चौदह जून उन्नीस सौ चौरानबे को आपका क्या किया गया? मध्य प्रदेश के पहले, मध्य प्रदेश का आपका क्या था? मध्य प्रदेश का प्रथम आपका क्या हुआ? तो याद रखेंगे आप सभी, प्रथम वित्त आयोग का गठन हुआ। वित्त आयोग का आपका क्या किया गया? आयोग का गठन किया गया, ठीक है। कब गठन किया जाता है? तो 14 जून आपका उन्नीस सौ चौरानबे में मध्य प्रदेश का पहला आपका वित्त आयोग बनकर के तैयार होता है। जब वित्त आयोग आपका पहला 14 जून उन्नीस सौ चौरानबे को बनेगा, तब हम क्या करते हैं, अब ऑप्शन में देखते हैं कि क्या ये चौरानबे में ही अपनी रिपोर्ट दे देगा। 93 में तो आप कहोगे सर 94 में तो ये बन ही रहा है, तो इसे कैंसिल कर देते हैं। 93 में तो आप कहोगे सर इसे भी कैंसिल कर देते हैं। 90 तो आप कहोगे सर ये भी आपका क्या हो जाता है, बाहर हो जाएगा। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, 1996। ये आप एग्जाम में आसानी के साथ आंसर कैसे निकाल सकते हैं अगर उसके आपको गठन के विषय में मालूम है। मध्य प्रदेश कैसा राज्य बना था आपका? तो मध्य प्रदेश आपका पहला ऐसा राज्य बना जिसने अपने यहाँ क्या किया था, वित्त आयोग का गठन किया। तो वित्त आयोग का गठन करने वाला आपका मध्य प्रदेश क्या बनता है, पहला राज्य आपको दिखाई दे जाएगा और पहला राज्य आपका बन जाता है। अच्छा, यहीं से एक प्रश्न साथियों आपके पास और आ सकता है कि इसका प्रथम अध्यक्ष कौन था। प्रथम आपसे क्या पूछा जाए, अध्यक्ष पूछ लिया जाए तब आप क्या बताएंगे, और साथ में आपसे पूछा जा सकता है वर्तमान अध्यक्ष कौन है, ठीक है, किसके विषय में पूछा जा सकता है, तो वर्तमान अध्यक्ष के विषय में। और प्रथम आपका, तो वर्तमान में आपको कौन दिखाई दे जाते हैं, हिम्मत सिंह आपके कोठारी जी देखने को मिल जाएंगे। कौन आपको देखने को मिलता है, तो आपको दिखाई दे जाएंगे हिम्मत सिंह कोठारी आपके क्या है, तो हिम्मत सिंह कोठारी आपके क्या बनते हैं, पहले वित्त आयोग के आपके मतलब वर्तमान में अध्यक्ष हैं। अच्छा, पहला कौन है आपका, तो पहले में आप बताएंगे सवाई सिंह आपके क्या बने थे, तो सवाई सिंह आपको दिखाई दे जाते हैं प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष के रूप में। सवाई सिंह को क्या बनाया गया आपका, प्रथम वित्त आयोग अध्यक्ष के रूप में आपका स्टेब्लिश किया गया, बनाया गया, इनकी अध्यक्षता में आपका पहला वित्त आयोग। तो मध्य प्रदेश आपका क्या है, आप सभी को मालूम है नाइन्टी थर्ड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के बाद मध्य प्रदेश भारत का पहला राज्य बना था जिसने तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के बाद अपने यहां पंचायती राज व्यवस्था लागू की थी। इसके तहत मध्य प्रदेश आपका पहला ऐसा राज्य भी बना था जिसने अपने यहां चुनाव आयोग की स्थापना की थी। मध्य प्रदेश पहला राज्य था जिसने अपने यहां पंचायती राज व्यवस्था के लिए चुनाव आयोग की स्थापना की। साथ में तिहत्तरवें संविधान संशोधन के बाद वित्त आयोग की भी क्या करने वाला, स्थापना करने वाला मध्य प्रदेश आपका पहला राज्य बना था। आपसे पूछा जा सकता है कि वर्तमान समय में जो आपका वित्त आयोग चल रहा है यह कौन से क्रम का आपका वित्त आयोग है, तो आपका आंसर क्या होगा, आप कहेंगे सर ये हमारा पांचवा वित्त आयोग है जो अभी प्रेजेंट टाइम में आपको देखने को मिलता है और प्रेजेंट टाइम में आपका चल रहा है। तो ये कैसा आपका हो जाएगा, तो पांचवा आपका वित्त आयोग आपको देखने को मिल जाएगा। चलिए साथियों नेक्स्ट प्रश्न पर परिचर्चा करते हैं। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर यह रहा, मंडी बोर्ड के रूप में किसे जाना जाता है। आपसे पूछ रहा है सिर्फ और प्रश्न कि What is the आपका क्या है प्रॉपरली नोन एज मंडी बोर्ड, मतलब मंडी बोर्ड को आप किस नाम से जानते हैं? यहां पर आपसे जानना चाहता है कि मंडी बोर्ड को आपका मध्य प्रदेश राज्य कृषि विपणन बोर्ड के नाम से जाना जाता है, मध्य प्रदेश राज्य बागवानी उत्पाद विकास बोर्ड के नाम से जाना जाता है, राज्य आपका क्या है बीज आपका विकास बोर्ड के नाम से जाना जाता है, या मध्य प्रदेश सिंचाई राज्य सिंचाई विकास बोर्ड के नाम से जाना जाता है। तो आप क्या कहेंगे? आप कहेंगे मध्य प्रदेश राज्य कृषि विपणन बोर्ड के रूप में जाना जाता है। किसके रूप में आपका जाना जाता है? तो मध्य प्रदेश आपका राज्य कृषि विपणन बोर्ड के रूप में जाना जाता है। इसकी स्थापना कब की गई थी साथियों? तो आपको बता देता हूं यहां पर सेवन आपका 1973 में, 1973 में क्या किया गया था, इसकी स्थापना की गई थी। तो इसे आपको ध्यान में रखना है कि मध्य प्रदेश अगर हम बात करते हैं किसकी, राज्य कृषि विपणन बोर्ड की, इसकी स्थापना कब की गई थी? 1973 में आपको देखने को मिल जाती है। अच्छा, मध्य प्रदेश राज्य बागवानी उत्पाद विकास बोर्ड की स्थापना कब की गई? भाई ये भी आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है, ये आपका PATWARI का हॉट टॉपिक हो सकता है। तो ये आपको कब दिखाई देता है? 12 फरवरी आपको दिखाई दे जाएगा, 1972 की आपकी बात देखने को मिलेगी। ठीक है, कब किया गया आपका, सॉरी 1982, हाँ ठीक है, 12 फरवरी 1982, 12 फरवरी आपका क्या हो जाता है 1982 में क्या एस्टेब्लिश किया गया था आपका, तो मध्य प्रदेश राज्य बागवानी विकास बोर्ड की आपकी स्थापना की गई थी। अब इसके बाद रह गया आपका राज्य बीज विकास बोर्ड आपको दिखाई देता है। तो मध्य प्रदेश में राज्य बीज विकास बोर्ड की स्थापना कब की गई थी? तो बीज विकास बोर्ड बच्चों आपका एस्टेब्लिश किया गया था 1980 में। तो इसे हमको साथियों किसके साथ याद रखना है, 1980 के साथ आपको याद रखते हुए चलना है। चलते हैं साथियों अगले प्रश्न पर, और अगला प्रश्न ये रहा आपकी स्क्रीन पर, आइए आकर के उत्तर दीजिएगा। चलिए, रूरल आपका क्या हो जाता है, ग्रामीण ज्ञान केंद्रों को मदद से देश में स्थापित किया जा रहा है। ग्रामीण ज्ञान केंद्रों की मदद से आपका देश में स्थापित किया जा रहा है। ठीक है, आपको बताना है जो ग्रामीण ज्ञान केंद्र है, ग्रामीण ज्ञान केंद्रों का आपका काम क्या होता है? तो ग्रामीण ज्ञान केंद्र आप याद रखेंगे, इनका कार्य अगर आपसे कभी पूछा जाए, इनकी स्थापना मतलब इनका कार्य क्या है अगर आपसे पूछ लिया जाए, तो साथियों आप क्या कहेंगे, इनका काम होता ग्रामीण क्षेत्रों में आपका किसानों की सहायता करना। किसानों को क्या करना आपका, किसानों को इनको क्या कर देना आपका, तो याद रखेंगे आप लोग किसानी संबंधित, किसानी संबंधित आपकी क्या करना है, किसानी संबंधित आपका क्या कर देना है, तो याद रखेंगे आप लोग संबंधित आपको क्या दिखाई दे जाता है, तो ये याद रखेंगे आप लोग मदद करना है। ठीक है, कैसी मदद, आपका ज्ञान से संबंधित मदद करना है। इसकी स्थापना किसके द्वारा की जा रही है आपका, जल्दी से आप लोग बताइएगा।
नाबार्ड के द्वारा ना भाई बलवीर सिंह जी आप थोड़ा सा गड़बड़ हो रहे हैं। विश्व बैंक, एशियाई बैंक, नाबार्ड या आपका भारतीय रिजर्व बैंक, बताओ किसकी मदद से आपकी स्थापना की जा रही है। तो सबसे पहली बात आप याद रखेंगे कि आपको किसकी द्वारा आपकी स्थापना की जा रही है। अगर हम इसकी बात करते हैं तो आपका क्या हो जाएगा, नाबार्ड। ठीक है, सही है आपका उत्तर। ठीक है, मतलब क्या हो जाता है आपका, किसके द्वारा आपकी की जा रही है, नाबार्ड के द्वारा आपकी स्थापना की जा रही है। ठीक है, किसके द्वारा आपकी स्थापना की जा रही है, विकास बैंक आपका नाबार्ड आपको दिखाई दे जाता है, नाबार्ड के द्वारा आपको दिखाई दे जाएगी। अच्छा, नाबार्ड की स्थापना कब हुई थी, अगर आपसे पूछा जाए तो आप क्या बताएंगे, नाबार्ड की स्थापना क्या उन्नीस सौ बयासी में हुई थी। नाबार्ड का अगर मुख्यालय पूछा जाए कहां पर है आपका, तब आप क्या बताएंगे, बंबई में है क्या, यह भी आपको मालूम होना चाहिए। नाबार्ड कहां पर है आपका, बंबई में आपको देखने को मिलता है। बारह जुलाई उन्नीस सौ बानवे में आपकी स्थापना की गई। अच्छा, एक बात बताइए, इसके अध्यक्ष कौन है आपके, अभी वर्तमान समय में आपका अध्यक्ष कौन है आपका? तो आप लोगों ने नाम सुना होगा हर्षल जी का, या आप क्या कहेंगे हर्ष कुमार आपका क्या है, भानवाला आपको दिखाई दे जाएंगे। हर्ष कुमार इसके क्या है आपके अध्यक्ष आपको दिखाई देते हैं। बिल्कुल बारह जुलाई प्रियंका वर्मा जी, इसके अध्यक्ष कौन है वर्तमान समय में, अध्यक्ष आपको कौन दिखाई दे जाते हैं? तो याद रखेंगे अध्यक्ष का नाम आप सभी से पूछा जा सकता है, हर्ष कुमार आपको क्या दिखाई दे जाएंगे साथियों, तो इसके अध्यक्ष के रूप में आपको देखने को मिलते हैं। अच्छा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो आपको दिखाई देता है, आरबीआई इस समय आपको दिख रहा। अच्छा, आरबीआई के गवर्नर कौन है आपके इस समय? ठीक है, इस समय अगर आरबीआई आप देखते हो तो इनके बावनवे गवर्नर है। बावनवे आपको क्या दिखाई देते हैं, तो आप लोगों को गवर्नर आपको दिखाई दे जाएंगे। बावनवे गवर्नर आपको कौन दिखाई देते हैं, ये बात आपको बतानी है कि आरबीआई का बावनवा आपका गवर्नर आपको कौन दिखाई देता है, यही आपको बताना है। क्या शशिकांत दास हैं? तो आप कहेंगे सर कि हमको कौन दिखाई देता है, शशिकांत आपको क्या दिखाई दे जाएंगे, शशिकांत आपके दास जी देखने को मिल जाएंगे। ठीक है, कौन आपको दिखाई देता है, शशिकांत आपको कौन दिखाई दे जाएंगे, दास आपको क्या देखने को मिलते हैं, तो इसके आपके गवर्नर के रूप में आपको दिखाई दे जाते हैं। अच्छा, एशियाई विकास बैंक अगर पूछ लिया जाए या विश्व बैंक का अध्यक्ष कौन है आपका, तो डेविस जी का आप लोगों को नाम याद है, डेविस मालपास आपको याद होगा। ठीक है, इस ये आपका क्या है, तो विश्व बैंक में आपका डेविस मालपास, डेविस आपको कौन दिखाई देते हैं, याद रखेंगे आप लोग, मालपास आपके क्या है, वर्तमान अध्यक्ष देखने को मिलते हैं। एशियन डेवलपमेंट बैंक में आपको अध्यक्ष कौन दिखाई दे जाता है, पच्चीस शशिकांत दास। ठीक है, पच्चीसवें आप, हाँ बावन में मैंने कह दिया, उल्टा लग दिया मैंने। पच्चीसवें आपके क्या हो जाते हैं, गवर्नर आपको दिखाई देंगे, शशिकांत दास आपको दिखाई देते हैं। अच्छा, एशियन डेवलपमेंट बैंक का अध्यक्ष कौन है, एशियाई विकास बैंक का आपको क्या बताना है, अध्यक्ष बताना है। मसत सुहग जी का अगर आप लोगों ने नाम सुना होगा, मसत सुहग, ठीक है, कौन आपको दिखाई देते हैं? तो मसद सुहग आपको देखने को मिल जाएंगे। असवाका, ठीक है, कौन है आपके? असवाका आपको दिखाई दे जाएंगे। ये क्या है आपका अध्यक्ष आपको देखने को मिलते हैं। इतनी बातें इस प्रश्न के साथ आप लोगों को सीखनी है और इतना आपको सीखते हुए चलना है। हाँ बिल्कुल पच्चीसवें थे, मैंने उल्टा लिख दिया, बावनवें कर दिया था। चलिए जल्दी से आकर के बताएं, निम्नलिखित में से ग्रामीण विकास के लिए वर्तमान केंद्रीय मंत्री कौन है? निम्नलिखित में से आपका क्या है, आपको बताना है, निम्नलिखित में से ग्रामीण विकास के लिए वर्तमान केंद्रीय मंत्री आपको कौन दिखाई दे जाता है? तो वर्तमान केंद्रीय मंत्री के रूप में आपको क्या करना है, इनकी परिचर्चा करते हुए आपको बढ़ना है। तो आपको बताइए निम्नलिखित में से ग्रामीण विकास के लिए वर्तमान केंद्रीय मंत्री कौन है आपका? डीवी सदानंद गौड़ा, नरेंद्र सिंह तोमर या जेपी नड्डा या हरसिमरत कौर बादल। तो आप लोग क्या बताएंगे, अगर हम किसको देखते हैं आपका ग्रामीण विकास को लेकर के बात करते हैं, ठीक है, तो ग्रामीण विकास को लेकर के आपका केंद्रीय मंत्री आपको कौन दिखाई देते हैं? तो आपको दिखाई दे जाएंगे नरेंद्र सिंह तोमर जी। ठीक है, अगर आपसे पूछा जाए कि आपका वर्तमान समय में निम्नलिखित में से ग्रामीण विकास के लिए वर्तमान मंत्री कौन है आपका, तो नरेंद्र सिंह तोमर जी आपको देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, अब आपसे पूछा जाए कि प्रधानमंत्री आपकी सड़क योजना की शुरुआत कब की गई या किसके लिए की गई, तो याद रखेंगे कुछ योजनाएं याद रखेंगे। जैसे आप लोगों की क्या हो जाती है, प्रधानमंत्री आपकी क्या हो जाएगी, प्रधानमंत्री ग्राम आपकी क्या हो जाती है, याद रखेंगे आप लोग सड़क योजना, सड़क योजना आपको दिखाई देती है। इसका उद्देश्य क्या है आपका, तो ग्रामीण विकास के लिए कार्य करना है। ठीक है, ग्रामीण विकास का आपका कार्य करना है। और क्या आपको दिखाई देता है, जैसे आप लोगों ने देखा होगा स्वर्ण जयंती आपका क्या हो जाता है, जयंती आपकी योजना हो जाती है। यह भी किसके अंतर्गत आती है आपका, तो ग्रामीण विकास मंत्रालय के अंतर्गत आपकी आती है। इसके साथ साथ अगर हम बात करते हैं आपके प्रधानमंत्री आवास योजना, यह भी किसके अंतर्गत आती है आपका, तो ग्रामीण विकास आपको क्या दिखाई दे जाता है, मंत्रालय के अंतर्गत आने वाली योजना आपको देखने को मिलती है। तो ये बातें आपको क्या करना है, याद रखते हुए चलना है। अच्छा एक बात बताइए, ग्रामीण विकास जो आपका मंत्रालय है इसकी स्थापना कब की गई, या ग्रामीण विकास आपका क्या हो जाता है विभाग, आपकी विकास विभाग आपका कब स्टैब्लिश किया गया। अगर कभी पूछा जाए कि ग्रामीण विकास विभाग कब स्थापित किया गया, विभाग की स्थापना कब की गई थी, तो विभाग की बच्चों स्थापना की गई थी 1974 में। ठीक है, कब इसे विभाग बनाया गया अलग से आपका 1974 में विभाग बनाया गया। अच्छा मंत्रालय कब बनाया गया, अलग से मंत्रालय कब बनाया गया, यह बात आपसे पूछी जा सकती है कि अलग से मंत्रालय का दर्जा कब दिया गया, तो 1979 में आपका क्या किया गया, ग्रामीण विकास मंत्रालय आपको दिखाई दे जाएगा। ग्रामीण आपका क्या दिखाई देता है, जो आपका विकास मंत्रालय है, विकास मंत्रालय आपको दिखाई देता है। यह मंत्रालय आपका अलग से स्थापित किया गया। कब स्थापित किया जाता है तो आपको बता देना है 1979 में आपका स्थापित किया गया था।
ठीक है, सभी स्टूडेंट्स कमेंट करें प्लीज। अरे जो नहीं कर रहे नहीं करने दीजिए। हम्म, चलिए अगले प्रश्न पर आते हैं। अगला प्रश्न ये रहा आपकी स्क्रीन पर, आइए उत्तर दीजिएगा। ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना को भुगतान की गई मजदूरी के साथ जुड़ी हुई है। ठीक है, ये कह रहा, कह रहा आपका महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना को भुगतान की गई मजदूरी डैश डैश के साथ जुड़ी हुई है। ठीक है, तो आपको बताना ये किसके साथ जुड़ी हुई है। क्या है आपका होलसेल प्राइस इंडेक्स के साथ, या आपका consumer price index for agriculture workers के साथ, या कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स फॉर आपका इंडस्ट्रियल वर्कर्स, या फूड इन्फ्लेशन के साथ, किसके साथ आपकी जुड़ी हुई है, यही बात आपको बतानी है। ठीक है कि ये किसके साथ आपकी जुड़ी हुई है, जल्दी से बता दीजिएगा आप लोग। तो ये आपको किसमें दिखाई दे जाता है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स फॉर आपका क्या हो जाएगा, तो याद रखेंगे कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स फॉर आपका एग्रीकल्चर वर्कर्स के साथ आपकी जुड़ी हुई आपको दिखाई दे जाएगी। ठीक है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स आपका किसके लिए, आपका वर्कर्स के साथ आपकी जुड़ी हुई आपको दिखाई दे जाती है, ये आपको देखने को मिलेगी। अच्छा एक बात बताओ, मनरेगा की स्टार्टिंग कब हुई थी? स्टार्टिंग अगर आपसे पूछ लिया जाए कि भाई मनरेगा की स्टार्टिंग कब की गई, आप क्या बताओगे? In the year of 2005। ठीक है, कब स्टार्ट हुआ आपका? 2005 में आपका, 2005 में आपका मनरेगा चालू किया गया था। अब इसे आपको क्या करना है कि आप ये आपका काम क्या करता है, महात्मा गांधी अगर राष्ट्रीय आपसे ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना पूछा जाए, इसका प्रमुख कार्य क्या है, तो याद रखेंगे आप लोग अकुशल, अकुशल आपको क्या दिखाई देता है, श्रमिक। ठीक है, अकुशल श्रमिक को आपको क्या करना है, तो इनको जो है रोजगार प्रदान करना। ठीक है, रोजगार आपका क्या है, प्रदान करना आपको दिखाई दे जाएगा। ठीक है, ये क्या करती आपका अकुशल श्रमिकों को आपका रोजगार प्रदान करती, लेकिन कैसे लोगों को, 18 वर्ष से अगर आप क्या है ऊपर हैं, 18 वर्ष से आपका क्या हो जाएगा ऊपर वाले लोगों को अकुशल जो श्रमिक है उनको उनके गांव के पास ही रोजगार उपलब्ध कराना। कितने दिन का रोजगार उपलब्ध कराया जाता है, तो 100 डेज आपका क्या हो जाता है, 100 डेज का क्या किया जाए, आपका रोजगार उपलब्ध कराया जाए। अगर आपने आवेदन किया और आवेदन करने के आपको कब तक, अगर आपको जो है एक महीने तक क्या होता है रोजगार प्राप्त नहीं होता, तो आप क्या प्राप्त करने के लिए, बेरोजगारी भत्ता प्राप्त करने के लिए क्या हो जाते हैं, एलिजिबल हो जाते हैं। इसे भी आपको ध्यान में रखना है। चलिए नेक्स्ट आते हैं बच्चों, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर ये रहा। ठीक है, चलिए बताइए, when was the Ashok Mehta committee constituted, Ashok Mehta समिति का गठन कब किया गया था? याद रखेंगे इस समय सरकार किसकी थी आपकी, तो जनता पार्टी की सरकार थी। जनता पार्टी आपको क्या दिखाई दी जाती, पर जनता पार्टी की आपकी क्या थी, सरकार आपको देखने को मिलती है। जनता पार्टी की सरकार कब बनी आपका 1977 में। तो इनका एस्टेब्लिश कब किया जाएगा आपका 1977 में आपका क्या किया गया था, इन्हें आपका स्थापित किया गया था। इस समय आपको कौन दिखाई देते हैं, अगर आप लोगों ने नाम सुना होगा मोरारजी देसाई।
मोरारजी आपको क्या दिखाई दे जाएंगे? तो याद रखेंगे साथियों आप लोग, देसाई आपको क्या दिखाई देते? तो ये भारत के आपके पीएम थे। ठीक है, पीएम कौन था आपका? मोरारजी देसाई थे। अब अशोक मेहता समिति का गठन किसके लिए किया गया था आपका? तो पंचायती राज के लिए। पंचायती आपका किसके लिए? पंचायती राज व्यवस्था के व्यवस्था आपका क्या किया जाएगा? तो यहां पर आपका व्यवस्था के लिए इनका क्या किया गया था? गठन किया गया था। इनके, इन्होंने अपनी अनुशंसा क्या दी या इनकी सिफारिश क्या रही? तो इन्होंने दो बातें कही आपका। ठीक है, ये इन्होंने कहा आपका द्विस्तरीय, द्विस्तरीय आपका पंचायती राज, पंचायत की आपकी क्या की सिफारिश की। कौन कौन से स्तर थे आपका? एक तो था आपका जिला और दूसरा आपका स्तर क्या था आपका? तो इन्होंने कहा आपका प्रखंड कह सकते हैं, या आप लोग उसे क्या कह सकते हो, मंडल आपका कह सकते हैं, या आप क्या कह सकते हो, ब्लॉक स्तर पर आप कह सकते हो। ठीक है, मंडल हो जाएगा या आपका क्या हो जाता है, तो मंडल को आप लोग जो है ब्लॉक भी कह सकते हो। ठीक है, क्या दिखाई देगा आपका? तो ब्लॉक स्तरीय और साथ में आपका मंडल स्तरीय, इनके द्वारा क्या किया गया? तो पंचायती राज व्यवस्था का सुझाव दिया गया। ठीक है, डुअल सिस्टम आपका इन्होंने क्या किया था? तो इन्होंने आपको बताया द्विस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की अनुशंसा की किसके समय पर इनका गठन किया गया? जनता पार्टी की सरकार के समय इनका क्या किया जाता, आपका गठन किया जाता है। बातें क्लियर है इतनी? चलो आगे बढ़ते हैं और आगे की बात आकर के करते हैं। नेक्स्ट बात आपकी कौन सी है? तो चलिए आकर के बताइए, निम्नलिखित में से कौन सा ग्राम पंचायत द्वारा अपनाई जाने वाली लेखा प्रणाली है? निम्नलिखित में से आपकी कौन सी ग्राम पंचायत द्वारा अपनाई जाने वाली आपकी लेखा प्रणाली है? ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी ग्राम पंचायत द्वारा अपनाई जाने वाली आपकी लेखा प्रणाली है? महाजनी लेखाकार प्रणाली, एकल प्रविष्टि पद्धति या दूसरी प्रविष्टि दोहरी आपका क्या हो जाता है डुअल एंट्री सिस्टम है, या आपका क्या है केवल दैनिक संचालन आपका रखना। इनमें से कौन सी आपका क्या है एंट्री का आपका प्रयोग किया जाता है? ठीक है, लेखा प्रणाली कौन सी यूज की जाती है? याद रखेंगे जिस लेखा प्रणाली का आपका ग्रामीण क्षेत्रों में आपका ग्राम पंचायतों के द्वारा इस्तेमाल किया जाता है, इसे हम लोग क्या कहते हैं? इसे कहा जाता है आपका डुअल एंट्री सिस्टम है। डुअल एंट्री सिस्टम का मतलब होता है, मान लेते हैं एक अकाउंट है आपका, ये आपका एक अकाउंट है, यहां से आपने क्या किया, यहां से आप लोगों ने कहा कि ये आपका क्या है, यहां से डेबिट हुआ। एक अकाउंट क्या था आपका, एक अकाउंट आपको दिखाई देगा दूसरी तरफ, यहां पर क्या हुआ आपका क्रेडिट हुआ। तो इसमें क्या किया जाता आपका दोनों तरफ आपका क्या किया जाएगा, इसका रिकॉर्ड रखा जाता है। मतलब जिस अकाउंट में भेजा गया, जिससे भेजा गया उसको भी आपका क्या किया जाता है, उसका भी रिकॉर्ड रखा जाता है। और ये क्या कहलाता है आपका डुअल एंट्रीज, आपका दोहरी प्रविष्टि प्रणाली कहलाती है। इसकी शुरुआत कब की गई थी? इसकी शुरुआत की गई थी चौदह सौ चौरानबे में। और कहां से आपकी स्टार्टिंग हुई थी? तो ये आपको दिखाई देती है इटली आपका है। और इटली से क्या किया गया था, ऐसी बैंकिंग प्रणाली की आपकी स्टार्टिंग हुई थी। ठीक है, इसकी स्टार्टिंग कहां से की गई थी? तो स्टार्टिंग आपको दिखाई दे जाएगी, ये जो आपकी डुअल एंट्री सिस्टम आपका दिखाई देता है अकाउंटेंसी का, ये आपका कहां से, इटली से आपका स्टार्ट किया गया था। उन्नीस सौ चौरानबे में आपका स्टार्ट किया गया। एक से आपका डेबिट और एक से क्रेडिट, मतलब जहां पर डेबिट हुआ जहां पर क्रेडिट हुआ, उन दोनों बातों को आपको क्या करना है, इसके अंदर सीखने को आपका मिलता है। ठीक है, चलें आगे बढ़ते हैं प्रियंका वर्मा जी, और चलते हैं नेक्स्ट बात आपका। आइए आकर के आपको बताना है मध्य प्रदेश में ई प्रोक्योरमेंट योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है, जिसका प्रायोजन खाद्यान्न किसानों की सहायता करना है। ठीक है, जिसका प्रायोजन क्या है आपका, तो किसानों की आपकी सहायता करना है। यहां पर आपसे क्या पूछा गया, ई प्रोक्योरमेंट योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है, जिसका प्रायोजन क्या है आपका, तो खाद्यान्न किसानों की आपकी सहायता करना है। ये अब आपको बताना है किसानों को उचित मूल्य दिलाना है, या किसानों को अच्छे बीज उपलब्ध कराना है, या बिचौलियों एवं एजेंटों की आपकी सहायता करना है, या सिंचाई सुविधा उपलब्ध करवाना है। इनमें से आपका कौन सा उद्देश्य इस योजना का आपको दिखाई देता है? आपके कमेंट रेट बड़े कम आते हैं, थोड़ा सा कमेंट बढ़ा दिया करो, आंसर देते रहा करो समय समय पे, और साथ में सेशन को शेयर भी करते रहा करो। देखो आप लोग जितना जुड़ोगे और जितना सेशन को शेयर करोगे, धीरे धीरे क्या होगा आपका, मैं ये क्लास प्रैक्टिस के रूप में आपकी यूट्यूब में कंटिन्यू करता रहूंगा, तो वहां पर आप लोग जुड़िए जरूर। चलिए, मैंने आपसे कहा ई प्रोक्योरमेंट योजना का मुख्य उद्देश्य आपको क्या दिखाई दे जाता है, तो इसको आपका क्या है, इसमें आपका जो मुख्य उद्देश्य होता है, इसमें मुख्य उद्देश्य होता है आपका किसानों को उनकी फसल का उचित मूल्य दिलवाना। ठीक है, ई प्रोक्योरमेंट योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है, इसके अंतर्गत आप क्या देख सकते हो, फसल के रेट देख सकते हो, और इसमें आपका क्या होता है, जिससे किसान क्या हो, अपने आप को जो है उचित मूल्य प्राप्त हो सके, बाजार में रेट क्या चल रहा है ये सारी जानकारी प्राप्त हो सके उसे। इसी के लिए क्या चलाई गई आपकी ई प्रोक्योरमेंट आपकी योजना आपको दिखाई दे जाती है। ठीक है, जिसके अंतर्गत आपका क्या किया जाता है, उचित मूल्य प्रदान कराने का आपका प्रयास किया जाता है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न ये रहा आपकी स्क्रीन पर। आइए बताइएगा जल्दी से कि भारत में निम्नलिखित में से कौन सा राज्य मिर्च का सबसे बड़ा उत्पादक है। ठीक है, भारत में सबसे बड़ा आपका मिर्च का उत्पादक राज्य आपको कौन दिखाई देता है? स्वाभाविक सी बात है, आप सभी को मालूम होगा कि मिर्चों का सबसे ज्यादा उत्पादक आपको कहां दिखाई देता है, आंध्र प्रदेश देखने को मिलता है। ठीक है, कौन आपको दिखाई देता है? आंध्र प्रदेश। और आंध्र प्रदेश में आपकी मिर्च की सबसे बड़ी आपकी क्या हो जाती है, मंडी है। कौन सी मंडी आपको दिखाई देती है? तो आपको दिखाई दी जाएगी गुंटूर आपका क्या है, जिला आपको देखने को मिलता है, यहाँ पर मिर्च की मंडी है। अच्छा, मध्य प्रदेश में सर्वाधिक उत्पादन कौन करता है आपका? तो खरगोन करता है। ठीक है, मध्य प्रदेश में आपका कौन हो जाएगा? खरगोन आपका हो जाएगा साथियों। तो यहां पर आपको कौन दिखाई देता है? खरगोन आपको देखने को मिलेगा। अच्छा, खरगोन आपका उत्पादन में कैसी मिर्च आपका? तो लाल मिर्च उत्पादन में है।
ठीक है, कौन सा आपका? तो लाल मिर्च उत्पादन में आपका मध्य प्रदेश में खरगोन आपको दिखाई देता है और यहाँ पर ये हो जाती है आपकी सबसे बड़ी मंडी भारत की आपकी क्या हो जाती है? भारत की आपको क्या दिखाई देती है? सबसे बड़ी आपको क्या हो जाएगी? सबसे बड़ी आपकी मिर्च मंडी है। सबसे बड़ी मिर्च आपको क्या देखने को मिलती है? तो मंडी आपको दिखाई दे जाएगी। दूसरी सबसे बड़ी मिर्च मंडी कहां पर है आपका? तो मध्य प्रदेश के खरगोन में आपको देखने को मिल जाएगी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न पर आते हैं। अगला प्रश्न ये रहा आपकी स्क्रीन पर। आइए, प्रशासन का मुख्य आपका अगर पूछा जाए प्रशासन का मुख्य उद्देश्य क्या है? What is the prime object of DRDA administration? DRDA administration आपको बताना है। अधिक लाभ प्रदान करते हुए अधिक स्थायी कर्मचारियों की नियुक्ति करना, एक समयावधि के बाद जिला प्रशासन को बदल देना, गरीब विरोधी योजनाओं को लागू करने की गुणवत्ता को बढ़ाना, या आपका क्या हो जाएगा एजेंसी को अधिक प्रभावी बनाने के लिए इसके कार्यों में कमी करना। इसका मुख्य उद्देश्य आपको क्या दिखाई देता है? तो देखिए आपसे क्या कह रहा आपका, तो ये आपसे कह रहा है ऑब्जेक्टिव ऑफ आपका डीआरडीए एडमिनिस्ट्रेशन। ठीक है, तो आपको क्या हो जाएगा? आप कहोगे सर ये आपका क्या करता है, ये आपका एक काम करेगा जिला ग्रामीण विकास एजेंसी के रूप में। ठीक है, ये क्या करता है आपका जिला ग्रामीण आपकी क्या हो जाती है, डिस्ट्रिक्ट रूरल डेवलपमेंट अथॉरिटी है आपकी, और इसका काम क्या होता है तो गरीब विरोधी आपकी योजनाओं को लागू करना और उनकी गुणवत्ता को परखना। अब आप समझेंगे कि गरीब विरोधी का मतलब क्या होता है, तो मान लेते हैं गरीबी आपकी है, गरीबी का कारण क्या है आपका, तो आप कहोगे सर अशिक्षा है, और क्या है आपका, तो आप कहोगे सर रोजगार की अनुपलब्धता है। और इसी बात को ध्यान में रख करके ऐसी संबंधित जितनी भी योजनाएं होती हैं, इन योजनाओं को किसके द्वारा आपका चलाया जाता है, तो ये योजनाएं आपको दिखाई दी जाती हैं किसके द्वारा चलाई जाती हैं आपका, तो डीआरडीए के द्वारा आपकी चलाई जाने वाली योजनाओं के अंतर्गत आती है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर यह रहा। निम्नलिखित में से कौन सा प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना का उद्देश्य नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा आपका प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना का उद्देश्य नहीं है? कृषि योग्य क्षेत्रों का विस्तार करना, जल के दुरुपयोग में कमी करना, परंपरागत सिंचाई स्रोतों को समाप्त करना या दक्षतापूर्ण जल उपयोग में आपका सुधार करना। ये आपसे सीधी सी बात जानना चाह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान आपका या मंत्री आपका क्या है, कौन सा आपका प्रावधान, अच्छा प्रधानमंत्री आपका है, प्रधानमंत्री कृषि आपका सिंचाई योजना का उद्देश्य नहीं है। अच्छा एक बात बताइए, कोई भी योजना चलाई जाएगी उसके पीछे का सबसे पहला उद्देश्य क्या होगा? सबसे पहला उद्देश्य तो होगा मान लेते हैं आपका सिंचाई योजना है, तो पहला क्या हो जाएगा आपका, तो आप कहोगे सर कृषि योग्य आपका क्षेत्र का विस्तार करना तो जल सिंचाई योजना के अंतर्गत हो ही सकता नहीं है। फिर आपका क्या है, तो आप अगले में बात करोगे reduce the weightage of water, बिल्कुल हो सकता है सिंचाई योजना है तो हम कहेंगे सर रिड्यूस इसके विषय में विचार किया जा सकता है।
अच्छा, परंपरागत आपका सिंचाई स्रोतों को समाप्त करना, भाई कोई भी योजना चलेगी वो समाप्त करने की तो बात नहीं करेगी। फिर आपका क्या हो जाएगा, तो आपसे पूछा गया इसमें कि क्या आपका दक्षतापूर्ण जल उपयोग में आपका सुधार करना, बिल्कुल ये भी आपका क्या हो सकता है, उद्देश्य हो सकता है। अब हम क्या हो गए, दो चीजों में आकर के फंस गए। कृषि योग्य क्षेत्रों का विस्तार करना, ठीक है, कृषि योग्य आपके जो क्षेत्र हैं उनको विस्तारित किया जा सकता है, हम इस पर विचार कर सकते हैं। लेकिन क्या परंपरागत सिंचाई स्रोतों को समाप्त करना इसका उद्देश्य हो सकता है? आप कहोगे सर बिल्कुल नहीं हो सकता, ये आपका स्टेटमेंट क्या हो जाता है, तो फॉल्स हो जाता है। इस स्टेटमेंट को हम क्या कर सकते हैं, गलत की श्रेणी में रख सकते हैं। तो C is a wrong answer, आप क्या कहोगे, सी क्या हो गया आपका गलत आंसर आपको दिखाई देगा। तो यहाँ पर हमने क्या किया, रॉन्ग आंसर आसानी से ढूंढ लिया। ये क्या होता है आपका, आसानी के साथ आप इसे ढूंढते हुए चल सकते हैं। चलें आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न साथियों ये रहा आपकी स्क्रीन पर, आइए आकर के उत्तर दीजिएगा। एक सेकंड, चलिए आ जाइए। अब आपको बताना है मनरेगा के अंतर्गत जॉब कार्ड की वैधता कितनी है। मैंने आपको बताया था कि मनरेगा के अंतर्गत आपका क्या है, जॉब कार्ड की आपसे वैधता भी पूछी जा सकती है। इसकी वैधता कितनी आपको दिखाई देती है आपको बताना है। तो मनरेगा के अंतर्गत अगर आप देखते हैं जॉब कार्ड वैधता तो आपको दिखाई देती है कितने वर्ष की होती है, पाँच वर्ष की होती है। ठीक है, कितने वर्ष की आपको दिखाई दी जाती है, तो आपको दिखाई दे जाएगी पाँच वर्ष की आपकी क्या जॉब कार्ड आपकी वैधता आपको दिखाई दे जाती है। तो पाँच वर्ष आपका क्या हो जाता है, जॉब कार्ड आपकी वैधता आपको देखने को मिलती है। जो आपकी जॉब कार्ड वैधता है वह कितनी आपको दिखाई देती है, तो वह आपको देखने को मिलेगी पाँच वर्ष आपको दिखाई देगी। ठीक है, कितनी होती है आपकी, तो पाँच वर्ष आपको जॉब कार्ड वैधता आपको देखने को मिलती है। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न ये रहा आपकी स्क्रीन पर। चलिए बताइए जल्दी से आपका, देखो which among the following was the first scheme for rural development, ठीक है, introducing by government of India in 1952। Bharat सरकार द्वारा पेश विकास के लिए योजना निम्नलिखित में से कौन सी थी? ठीक है, किसके आपका, तो ग्रामीण क्षेत्रों के विकास को लेकर के इंटीग्रेटेड रूरल डेवलपमेंट प्रोग्राम था आपका, या कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम आपको दिखाई दे जाएगा, ठीक है, या आपको क्या देखने को मिल जाता है, इंटेंसिव एग्रीकल्चर आपका डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम आपको दिखाई दे जाता है। याद रखेंगे ये आपका क्या था, कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम आपको दिखाई देगा। कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम आपका कब स्टार्ट किया गया था, ये स्टार्ट किया गया आपका इन द ईयर ऑफ 1952 में। उन्नीस सौ बावन में आपका क्या स्टार्ट किया जाता है, कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम आपका स्टार्ट किया गया था। इस प्रोग्राम के लिए जो मदद करता आपकी संस्था थी, याद रखेंगे आप लोग फोर्ड फाउंडेशन। फोर्ड आपको क्या दिखाई दे जाता है, फाउंडेशन आपको देखने को मिलेगा। और इस फोर्ड फाउंडेशन ने क्या किया था, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की मदद की। इसकी मदद से क्या किया गया, आपका कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम आपका चलाया गया। ये जो कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम चलाया गया था, इसके बाद आपका इसकी उपयोजना के रूप में एक योजना चलाई गई और पद बनाया गया। नया पद आपका क्या बनाया गया था, तो बीडीओ का आपका क्या किया जाता है, तो बीडीओ का आपका पद बनाया गया। ये प्रोग्राम कैसा था आपका, तो ये प्रोग्राम आपका क्या हो गया, कम्युनिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम आपका असफल हो गया। ठीक है, क्या रहा आपका, असफल रहा। असफल क्यों रहा, क्योंकि इस पे आपकी जनता की भागीदारी कम थी और इसीलिए इसकी असफलता को जानने के लिए क्या किया गया आपका, इसी की असफलता को जानने के लिए आपका इन द ईयर ऑफ 1957 में क्या बनाई गई आपकी, तो बलवंत राय मेहता समिति का आपका गठन किया गया। ये आपको क्या दिखाई देता है, बलवंत राय आपको क्या दिखाई दे जाएंगे, मेहता आपकी कमेटी का यहां पर आपका गठन किया जाता है। ठीक है, क्या किया गया आपका, तो मेहता आपकी कमेटी का क्या किया जाता है, तो आप कहेंगे सर गठन किया गया। बलवंत राय मेहता कमेटी से आपका कहा गया कि आप जाइए और जाकर के ये पता करके आइए कि ये हमारी योजना क्यों असफल हो गई। बलवंत राय मेहता समिति कहां पर जाती है, आपका ग्राउंड लेवल पर जाती है। और बलवंत राय मेहता जी यह देखते हैं कि इसमें आपकी जनता की भागीदारी नहीं हो पाई और वो क्या कहते हैं, आकर के अपनी रिपोर्ट में कहते हैं कि आपको क्या करना चाहिए, जनता की भागीदारी को बढ़ाना चाहिए। और जब अपनी रिपोर्ट देते हैं तो अपनी रिपोर्ट में त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का सुझाव देते हैं। आपका क्या, जिला स्तर पर, फिर ब्लॉक स्तर पर और ग्राम स्तर पर त्रिस्तरीय आपका पंचायती राज व्यवस्था का सुझाव दिया गया बलवंत राय मेहता समिति के द्वारा। बलवंत राय मेहता समिति ने साथ में इसके साथ कहा कि आपको क्या करने की जरूरत है, लोगों की भागीदारी इसी तरीके से बढ़ सकती है। अब इसके बाद आपका, आप लोगों ने अगर नाम सुना होगा राजस्थान, राजस्थान का नागौर जिला क्या बनता है, सेकेंड ऑफ अक्टूबर 1959 में इसने क्या किया, अपने यहां बलवंत राय मेहता समिति की अनुशंसा के बाद पंचायती त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत की। इसके बाद आपको कौन दिखाई देगा, तो 11 अक्टूबर की बात थी। 11 अक्टूबर सन उन्नीस सौ उनसठ को आपका आंध्र प्रदेश दूसरा ऐसा राज्य बना जिसने अपने यहां पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत की, तो आपको दिखाई देगा। नेक्स्ट चलते हैं साथियों, अगला प्रश्न, ग्रामीण विद्युतीकरण निगम की स्थापना किस वर्ष की गई? ठीक है, ग्रामीण विद्युतीकरण निगम की स्थापना किस वर्ष की गई? उन्नीस सौ उनहत्तर में, 1970 में, 1971 में या उन्नीस सौ बहत्तर में? ठीक है, आपको क्या बताना है, मध्य प्रदेश आपको किसकी बात करनी है, तो ग्रामीण विद्युतीकरण निगम। ठीक है, ग्रामीण विद्युतीकरण निगम की स्थापना आपकी की जाती है मध्य प्रदेश में आपका उन्नीस सौ उनहत्तर में। ठीक है, कब की गई आपकी स्थापना, तो उन्नीस सौ उनहत्तर में मध्य प्रदेश में आपका ग्रामीण विद्युतीकरण निगम की आपकी क्या की जाती है, स्थापना आपको देखने को मिलेगी।
ठीक है, चलिए अगला चलते हैं। नेक्स्ट बात आकर के दिखाई दे, राजीव गांधी ग्रामीण विद्युतीकरण योजना किस वर्ष आपकी शुरू हुई? ठीक है, अब राजीव गांधी जो आपकी विद्युतीकरण योजना है, इस योजना को आपको कैसे समझना, इसका लक्ष्य क्या था? तो लक्ष्य आपको क्या दिखाई देता है, लक्ष्य रखा गया था आपका गरीबी रेखा से, गरीबी आपका क्या हो जाता है, रेखा से आपका क्या था, रेखा से नीचे आपका क्या किया जाना, नीचे जीवन यापन करने वाले लोगों को, और साथ में ग्रामीण क्षेत्रों में आपका क्या करना है, तो ग्रामीण क्षेत्रों में आपका विद्युतीकरण आपका करना था। ठीक है, तो ग्रामीण क्षेत्रों में आपका जो व्यक्ति गरीबी रेखा के नीचे थे और ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले लोगों के लिए क्या किया गया आपका, तो राजीव गांधी ग्रामीण विद्युतीकरण मिशन की आपकी शुरुआत की गई। और इसलिए आपकी शुरुआत कब की जाती है, इन द ईयर ऑफ 2005 में की गई। अच्छा, इसका स्थान किसने लिया अभी वर्तमान समय में, तो सौभाग्य योजना का आप लोगों ने नाम सुना होगा। ठीक है, केंद्र सरकार के द्वारा 2017 में आपकी सौभाग्य योजना चालू की गई और उसके माध्यम से आपका ग्रामीण विद्युतीकरण का कार्य चल रहा है। तो निम्नलिखित में से कौन सा ग्राम पंचायत का कार्य नहीं है? स्थानीय बाजारों की स्थापना और रखरखाव, परिवहन की सुविधाएं, संक्रामक रोगों की रोकथाम, गांव की सड़कों पर रोशनी करना। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा ग्राम पंचायत का कार्य नहीं है? तो स्थानीय बाजारों की स्थापना और रखरखाव बिल्कुल ये आपका क्या करते हैं, ग्राम पंचायत करती है। इसके बाद संक्रामक रोगों की रोकथाम, ये भी आपका क्या है, ये कार्य भी आपको दिखाई देता है। गांवों की सड़कों पर रोशनी करना, यह भी पंचायतों का आपका काम होता है। ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज जो है आपका पंचायतों का काम नहीं होता है। परिवहन को लेकर के आपको क्या दिखाई देगा, ये कार्य आपको देखने को नहीं मिलता है। ठीक है, कब आपका हो जाएगा, तो आप कहोगे सर परिवहन का कार्य आपका पंचायतें नहीं करती। पंचायतें बेसिकली करती क्या है आपका, तो गांवों में रोड को लेकर के हॉट बाजार जो आपके बनाए जाते हैं, सामुदायिक केंद्र बनाए जाते हैं, गांव के लोगों के लिए आपका क्या करना, तो अगर कोई रोग आता है, संक्रामक रोग, जैसे अभी आपने देखा था कि कोविड के दौरान ग्राम पंचायतों के द्वारा क्या किया गया था, लोग जो बाहर से आ रहे थे सामुदायिक भवनों में उनको ठहराया गया, उनके भोजन की व्यवस्था की गई। भले ही यह बात आपको कागजी तौर पर देखने को मिलती है, वास्तविकता में ना देखें, लेकिन यही कार्य आपको किसका दिखाई देता है, तो यही कार्य आपको देखने को मिलेगा पंचायतों का। चलिए अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर यह रहा, लोकसभा के को स्थगित करने की शक्ति किसके पास होती है? ठीक है, चलिए बताइए जल्दी से। लोकसभा आपकी क्या कहता है, स्थगित कौन करता है? अच्छा, आप लोगों को यहां पर समझना है, ये किसकी बात कर रहा आपका प्रोरोग की बात कर रहा है। ठीक है, प्रोरोग ऑफ द लोकसभा आपकी बात कर रहा है। ठीक है, स्थगित करने की बात कर रहा है, भंग करने की नहीं। देखो भंग और स्थगन अलग है। भंग और आपका क्या हो जाता है, स्थगित करना, या सत्र को बुलाना या सत्राहूत या सत्रावसान करना, ये अलग चीज है। ठीक है, ये क्या कह रहा है आपका स्थगित करना। स्थगित कितने तरीके से होता है आपका, तो जैसे देखिए मान लेते हैं सत्र की आपकी क्या चल रही है, आपकी कार्यवाही चल रही है। ये कार्यवाही आपकी कैसी, ये सत्र को आपको क्या कर सकता है, तो देखो अस्थायी समय के लिए यह क्या कह सकता है आपका, अस्थाई आपका क्या हो जाएगा, या आपको क्या कह दिया जाए, आपका कह दिया जाए कि एक निश्चित कालीन, निश्चित आपका क्या हो जाता है, कालीन आपका क्या होगा, स्थगन होता है। और क्या हो जाएगा आपका अनिश्चितकालीन, दूसरा क्या होता है आपका अनिश्चित कालीन, आप इसे क्या कहते हैं, स्थगन कहते हैं। अच्छा एक बात बताइए, दोनों में अंतर क्या होता है? यहां पर समझेंगे आप सभी कि निश्चितकालीन स्थगन का मतलब क्या है। जैसे मान लेते सदन की कार्यवाही चल रही थी और कार्यवाही को इसने क्या कर दिया, आपका बताया कि अब हम कब मिलेंगे, तो 12 तारीख को मिलेंगे, सात बारह सात आपका क्या हो जाएगा। मान लेते अभी काम चल रहा है तो मान करके चलते हैं, अब इसने कह दिया लोकसभा अध्यक्ष ने, अब हमारी अगली मुलाकात आपकी बारह पांच और कब होगी आपकी 2022 को होगी। ये क्या हो गया आपका, इस ये होता है आपका निश्चितकालीन स्थगन होता है। अनिश्चितकालीन का मतलब क्या होता है, मतलब इसमें आपका समय निर्धारित नहीं होता, निर्धारित नहीं होता, मतलब वो चाहे तो क्या कर सकता आपका तुरंत वो क्या कर देगा, आपका बुला सकता है। लेकिन भंग कौन करेगा आपका लोकसभा को, तो ये आपका करता है राष्ट्रपति। ठीक है, भंग करने की शक्ति आपके पास किसकी होती है, राष्ट्रपति के पास आपको दिखाई दी जाएगी। ठीक है, किसके पास है आपकी, राष्ट्रपति के पास भंग करने की शक्ति दिखाई दी जाती है। तो कौन करता, आपका प्रेसिडेंट करता है, आपका अध्यक्ष करता है। अध्यक्ष क्या करेगा आपका, स्थगित करेगा आपका। अच्छा, लोग छुप करके पढ़ रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, पढ़ने दीजिए आराम से। ठीक है, बस आप लोग क्या करिए, शेयर करते रहा करिएगा, धीरे धीरे लोग अपने आप आ जाएंगे। चलिए आ जाइए, आपको बताना है the plateau richest in minerals in India is dash dash. Bharat में आपका खनिजों में समृद्ध पठार कौन सा है? तो आप कहेंगे सर खनिजों में आपका सर्वाधिक समृद्ध आपका पठार कौन सा है, तो आपको दिखाई दे जाएगा छोटा नागपुर का पठार। ये आपका क्या पाया जाता है यहां पर, तो यहां पर याद रखेंगे आप लोग लौह और अलौह, ठीक है, खनिज सब पाए जाते हैं, लौह और अलौह खनिज आपके यहां पर पाए जाते हैं। दक्कन के पठार में आपका क्या पाया जाता है, <clears throat> ब्लैक सॉइल। मालवा के पठार, तो ये आपको क्या दिखाई देते हैं, खनिज के रूप से आपका क्या हो जाता है, तो ये आपको पिछड़े हुए क्षेत्र दिखाई दे जाते हैं। छोटा नागपुर के पठार में आपको दिखाई देगा, ये क्या है आपका, तो सर्वाधिक आपका खनिजों की प्राप्ति छोटा नागपुर के पठार से होती है। चलिए अगला प्रश्न आपका, प्रधानमंत्री द्वारा हाल ही में घोषित सौभाग्य योजना का उद्देश्य डैश डैश प्रदान करना। देखिए वापस वही बात आ गई, ये बात मैंने आपको बताई थी कि प्रधानमंत्री द्वारा घोषित आपकी सौभाग्य योजना, ठीक है, इसका आपका क्या उद्देश्य है आपको बताना है कि ग्रामीण इलाकों में लड़कियों की शादी के खर्च में आपका कमी करना, ग्रामीण परिवारों को आपका रसोई का कनेक्शन प्रदान करना, या आपका पूरे देश में महिलाओं के लिए रोजगार के अवसर देना। इसमें तो ऑप्शन, एक ऑप्शन मुझे लग रहा है नहीं, ओ, ये क्या था आपका? विद्युतीकरण। ठीक है, एक ऑप्शन ये भी होना चाहिए था इसमें। कौन सा ऑप्शन होना चाहिए था आपका? तो विद्युतीकरण भी आपका होना चाहिए था। ये नहीं है भाई। सौभाग्य योजना, सौभाग्य आपका किसके लिए था? तो सौभाग्य योजना लाई गई थी आपका ग्रामीण क्षेत्रों में और शहरी क्षेत्रों में आपका विद्युतीकरण को लेकर के। ठीक है, सौभाग्य योजना का उद्देश्य क्या था आपका? ये सौभाग्य अभी मैंने कहा था आपका, सौभाग्य योजना आपका विद्युतीकरण से संबंधित थी। ग्रामीण क्षेत्रों में विद्युतीकरण करना और 100% आपका विद्युतीकरण, इसके तहत आपका मीटर लगाया जाना। अगर आपका एक ही घर है गांव में तो आपके लिए खंबा ले जाकर के आपके घर में क्या कर देना, आपके घर में जो है लाइट की व्यवस्था करना। तो पूर्णतः आपका क्या था? कन्या विवाह की बात नहीं है, ये किसकी बात है आपका? तो ये आपको दिखाई दे जाएगा, मैंने आपको पहले ही बता दिया, ये आपका विद्युतीकरण से संबंधित है सौभाग्य योजना। केंद्र सरकार के द्वारा सन 2000 आपका कब 17 में चलाई गई थी और इसका उद्देश्य था ग्रामीण क्षेत्रों में शत प्रतिशत आपका विद्युतीकरण करना। अभी आपकी योजना आने वाली है सौभाग्य 2.0। ठीक है, जैसे आपका रोबोट 2.0 आया था वैसे आपकी सौभाग्य आएगी 2.0। इसका काम क्या है? आपका विद्युतीकरण, आपका इलेक्ट्रिसिटी पहुंचाना आपका इसका कार्य है। निम्नलिखित में से कौन सा भारत का पहला टेलीविजन धारावाहिक है? इनमें से कौन सा आपका भारत का पहला टेलीविजन धारावाहिक था? तो ये तो आप लोग सभी जानते होंगे, हम लोग है, ये है जिंदगी, दुनिया या रामायण। ठीक है, बताओ कौन सा आपका पहला टेलीविजन धारावाहिक था? ये सब्जेक्ट कभी नहीं पढ़े, ये सब्जेक्ट इसलिए नहीं पढ़े क्योंकि ये ग्रामीण अर्थव्यवस्था और पंचायती राज व्यवस्था है। समझिएगा, ग्रामीण अर्थव्यवस्था कहने का मतलब क्या होता है। ग्रामीण अर्थव्यवस्था जो आप लोग सुनते हैं ना, ग्रामीण आपका क्या हो जाता है, अर्थव्यवस्था। अब आपसे पूछा जाता है कि भाई PATWARI का जो सिलेबस है उसमें क्या लिखा हुआ है, ग्रामीण अर्थव्यवस्था, इसके अंतर्गत आता क्या है, पहले समझिएगा। इसके अंतर्गत आता आपका योजनाएं। योजनाएं मतलब आपका कौन सी जो गांव से संबंधित हो, चाहे वह किसने चलाया हो आपका सेंट्रल आपका क्या हो जाएगा, सेंट्रल गवर्नमेंट, या आपका क्या हो जाएगा स्टेट गवर्नमेंट। योजनाएं दोनों ले लेते हैं। जैसे मान लेते हैं आपकी कौन सी हो जाती है, इंडिया लेवल की हो जाएगी और एमपी दोनों हो जाती, सेंटर और एमपी दोनों की। और क्या आता है इसमें, तो इसमें योजनाएं आ गई आपकी ग्रामीण क्षेत्रों की। इसके अंदर और क्या पूछा जा सकता है आपसे, कृषि पूछा जा सकता है जिसमें आपका पशुपालन भी आ सकता है। फिर आपका क्या हो जाता है, मधुमक्खी पालन या आपका बागवानी भी आ सकता है। बागवानी भी आपका पूछा जा सकता है, मतलब सभी तरीके की खेती और किसानी आपसे पूछी जा सकती है। और क्या आता है इसके अंतर्गत? तो आप कहोगे सर पशुपालन, ये सारी चीजें तो आपका ग्रामीण अर्थव्यवस्था की नींव है। अब ग्रामीण अर्थव्यवस्था में आपको बढ़ावा देने का कार्य किसका है? तो देखो इसमें जो बढ़ावा देने का कार्य है आपका, तो राज्य वित्त आयोग का है, राज्य योजना आयोग का है। गांव में आपको कौन दिखाई देगा? सरपंच दिखाई देगा। तो ये सब कुछ आपको दिखाई दे जाती है। ठीक है, लाडली लक्ष्मी योजना भी आ रही है टू पॉइंट जीरो, ठीक है। तो ये आपको क्या देखने को मिलेगा, यहां पर दिखाई देगी। चलिए अगली बात समझते हैं आपका। अच्छा, इसे तो आप लोगों ने, हाँ कौन सा था आंसर नहीं दिया किसी ने। पहला धारावाहिक ये है जिंदगी, नहीं भाई हम लोग था। ठीक है, पहला धारावाहिक आपको क्या दिखाई देता है? हम लोग आपको दिखाई दे जाता है। चलिए, मध्य प्रदेश की विधानसभा के पहले वक्ता कौन थे? पंडित कुंजीलाल दुबे, सीताशरण शर्मा, सरला ग्रेवाल या जीपी भट्ट। तो पंडित कुंजीलाल दुबे जी आपको क्या दिखाई देते हैं? पहले आपको क्या बनते हैं? तो ये आपके पहले स्पीकर आपको देखने को मिल जाता है। ठीक है, पहले स्पीकर आपको दिखाई दे जाएंगे। इनका नाम क्या था आपका? पंडित कुंजीलाल दुबे जी आपको देखने को मिलते हैं। आगे चलते हैं, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर। भारत में सीएसआईआर वैज्ञानिक प्रयोगशालाओं की श्रृंखला किसके द्वारा स्थापित की गई थी? H J Bhabha, D D Nag Chaudhuri या डी एस कोठारी। ये आपका होमवर्क है। अगला होमवर्क ये रहा आपका, राजवंश आपका सल्तनत की स्थापना गोलकुंडा में किसके द्वारा की गई थी? एक आपका होमवर्क ये रहा। अगला होमवर्क, बालाघाट जिले में नलसेसा बांध का निर्माण किसके द्वारा किया गया था या किस नदी पर आपका किया गया है, यह भी आपको बताना है। अगला आपका होमवर्क ये है आपका, याद रखेंगे निम्नलिखित जिलों में से किसमें गन गैरेज फैक्ट्री है, यह भी आपका होमवर्क है। फिर आपका कौन सा हिंडोला महल और जहाज महल कहां पर स्थित है, यह भी क्या होगा आज का आपका होमवर्क होगा। ऑफलाइन कमेंट में आप लोग बताइएगा। साथ में आपको ऑफलाइन कमेंट में आकर के बताना है कि आपको क्लासेस कैसी लग रही, फिर क्या करेंगे हम अपनी क्लास को आगे बढ़ाएंगे, कंटिन्यू करेंगे। तो चलिए, आप सभी का बहुत बहुत आभार, धन्यवाद। कल मिलेंगे, आगे की बात मिल करके बातें करेंगे। Thank you.